आज जो हम स्मोल कर्शी लाइटर शिखेंगे वह हमारा लाइटर M, M जो हमारा बनता है बीच की दो लाइटों में, तो M हम लिखना स्टार्ट करेंगे, यह हमने थर्ड लाइन से लिखना स्टार्ट किया, पहले हमने एक स्लेंटिंग लाइन लगाई और इसमें थोड़ी सी क कर्व लाइन लगाते हुए हमने एक स्टेंडिंग लाइन लगा दी, ध्यान रखना है यह हमने बीच की दो लाइनों तक ही सीमित रखना है, यह स्लेंटिंग लाइन, कर्व लाइन, स्टेंडिंग लाइन, अब हम इसी स्टेंडिंग लाइन के उपर से वापिस जाएंगे और फिर हम लगाएंगे एक छोटा सा कर्व फिर एक और स्टेंडिंग लाइन फिर इसके उपर से वापिस जाएंगे फिर कर्व फिर स्टेंडिंग लाइन तो यह बनता हमारा लेटर M स्टेंडिंग लाइन इसके उपर से वापिस कर्व लाइन फिर स्टेंडिंग लाइन फिर उपर से वापिस कर्व लाइन फिर स्टेंडिंग लाइन फिर कर्व तो यह बनता हमारा लेटर M यह हमने ध्यान रखना है स्मॉल कर्शी लैटर जब भी हम लिखते हैं तो हम बीच में अपनी पैनिया पैंसिल को नहीं उठाते हैं और इसको हम यह हम थार्ड लाइन से ही ब्रहना स्टार्ट करते हैं इस प्रकार्शे बनता हमारा लैटर लैटर भागाज़ लैटर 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 क rules लैटर लैटर वबस्टारे भागाज करते हैं